सो हे गाइस, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल LT Tailors में। मैं हूं आपका दोस्त शाहिद खान। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपको apron coat की cutting, जिसे nursing coat और doctor coat भी बोला जाता है, तो दोस्तों इस coat की cutting हम आपको बिल्कुल आसान तरीके के साथ और स्टेप बाय स्टेप बताएंगे। तो दोस्तों आप लोगों से एक छोटी सी गुजारिश है कि आप लोग वीडियो को बिल्कुल भी स्क्रब ना करें, वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें, आपको किसी और वीडियो को देखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो इस वीडियो में हम आपको वो तरीका बताने वाले हैं जो आपको किसी और ने नहीं बताया होगा। तो दोस्तों एक ही बार में हम आपको apron coat की cutting करना आसानी के साथ सिखा देंगे। तो दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले हम लोग इसका नाप समझ लेते हैं। तो दोस्तों साढ़े अट्ठाईस इंच इसकी लंबाई है, साढ़े सोलह इंच इसका तीरा है, चौंतीस इंच इसका सीना है, तीस इंच कमर है, छत्तीस इंच हिप है, बाईस इंच बाजू की लंबाई है, नौ इंच बाजू की मोरी है। तो दोस्तों चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले हम कपड़े को डबल फोल्ड करके बिछा लेंगे, हमको उल्टा बिछाना है। दोस्तों सीधा हिस्सा हमारा अंदर की तरफ है, मार्किंग हमेशा उल्टे हिस्से पर होती है। तो इस तरीके से हमने कपड़े को बिछा लिया है। अब दोस्तों इसमें हम आपको ये फुल स्लीव वाला हम काट के बता रहे हैं आपको, और इसमें ही हम आपको हाफ स्लीव का भी समझा देंगे किस तरीके से काटेंगे। तो सबसे पहले हम फैशन पट्टी के लिए एक मार्क लगा लेंगे चार इंच का। इस इसमें दोस्तों हमारा जो है coat कॉलर बनता है, तो इसके लिए हम यहाँ से चार इंच का जो है मार्क लगाएंगे। तो इस तरीके से हमने इसमें मार्क लगा लिया है। मार्क लगाने के बाद दोस्तों अब हम इसे पटरी की मदद से सीधा कर देंगे। इस तरीके से हमने सीधा कर लिया है। अब दोस्तों हम लोग ऊपर से एक मार्क लगाएंगे। ये मार्क हम इसलिए लगाते हैं जिससे हमारा कपड़ा सीधा हो जाए। अब दोस्तों इस वाले मार्क से हम लंबाई का निशान लगाएंगे। तो दोस्तों इसकी लंबाई है हमारी साढ़े अट्ठाईस इंच, तो यहाँ से हम रखेंगे साढ़े अट्ठाईस इंच पे निशान लगाएंगे और दूसरी साइड पर हम निशान लगाएंगे अट्ठाईस इंच का, आधा इंच कम लगाते हैं जिससे हमारी जो बैक है वो पीछे को बढ़ती नहीं है, तो इसलिए हम आधा इंच कम ही लगाते हैं। तो इस तरीके से हम मार्क लगाने के बाद इसको हम सीधा कर लेंगे। इस तरीके से हमने इसको सीधा कर लिया है। अब दोस्तों इसमें हम मार्जिन देंगे जो हमारा बॉटम फोल्ड होगा, जिसमें हमारी तुरपाई होगी बॉटम में, तो इसको हम रख लेते हैं दो इंच, आप डेढ़ इंच भी रख सकते हैं।
तो इस तरीके से हमने दो इंच पे निशान लगाया है और इसको भी हम सीधा कर लेंगे। तो इस तरीके से हम बटम का मार्क लगा लेंगे। मार्क लगाने के बाद अब दोस्तों हम लोग आर्मोल का निशान लगाएंगे। तो आर्मोल का निशान हम किस तरीके से लगाते हैं, जैसे हम लेडीज़ coat की cutting कर रहे हैं तो लेडीज़ coat में सीने का पाँचवा हिस्सा लगता है और जेंट्स में चौथा हिस्सा लगता है सीने का। तो इसका सीना है हमारा चौंतीस इंच, तो इसका हम एक बटे चार भाग करेंगे तो हमारा हुआ साढ़े आठ इंच। साढ़े आठ इंच में हम आधा इंच माइनस करके आठ इंच पे निशान लगा लेंगे। तो इस तरीके से हमने निशान लगा लिया है। दोस्तों शोल्डर का निशान हम किस तरीके से लगाएंगे, तो शोल्डर है हमारा साढ़े सोलह इंच, तो साढ़े सोलह को हम आधा करेंगे तो हमारा हुआ सवा आठ इंच। प्लस हम इसमें आधा इंच का मार्जिन लेके निशान लगा लेंगे। तो इस तरीके से पौने नौ इंच पे हमने निशान लगाया है। इस निशान को हम सीधा कर लेंगे। इस तरीके से हमने निशान लगा लिया है। अब दोस्तों कॉलर का मार्क लगाएंगे। तो कॉलर का मार्क दोस्तों सीने का बारहवां हिस्सा लगता है। तो इस तरीके से हम ढाई इंच पे निशान लगा लेंगे। तो दोस्तों हम आपको एक छोटी सी जानकारी दे देते हैं। ये जो हम लेडीज़ coat काट रहे हैं जिसे nursing coat बोलते हैं, तो दोस्तों इस coat के आर्मोल के बारे में हम आपको थोड़ी सी जानकारी देंगे। दोस्तों इसका आर्मोल हम लोग थोड़ा ज़्यादा इसलिए रखते हैं क्योंकि ये जो coat है हमारा कपड़ों के ऊपर पहना जाता है, तो इसका आर्मोल हम ढीला रखते हैं। जैसे दोस्तों हम लोग सूट का और ब्लाउज़ का जो आर्मोल काटते हैं तो हम उसको फिटिंग में काटते हैं, तो उसका जो फार्मूला है वो अलग तरीके से हम निकालते हैं। तो किसी और वीडियो में हम आपको उसका फार्मूला बता देंगे। तो दोस्तों हम कंधी डाउन करेंगे, कंधी डाउन करेंगे हम सवा एक इंच। दोस्तों इसमें कंधी हम ज़्यादा डाउन नहीं करते हैं, जो लेडीज़ के शोल्डर होते हैं वो ज़्यादा डाउन नहीं होते हैं, तो इसलिए कंधी को हम एक इंच या सवा एक इंच डाउन करेंगे, इससे ज़्यादा नहीं करेंगे। और यहाँ से हम एक इंच अंदर को लेंगे, आप आधा इंच भी ले सकते हैं। तो इस तरीके से हम मार्क लगा लेंगे। अब दोस्तों सीने का निशान लगाएंगे। तो सीना है हमारा चौंतीस इंच, तो चौंतीस इंच को हम एक बटे चार भाग में डिवाइड करेंगे तो हमारा हुआ साढ़े आठ इंच। तो साढ़े आठ इंच पे हम निशान लगा लेंगे। इस तरीके से हमने साढ़े आठ इंच पे निशान लगा लिया है। अब दोस्तों हम इसमें लूजिंग देंगे पौने दो इंच की। अब दोस्तों इसमें लूजिंग आप दो इंच की भी दे सकते हैं, जैसे आपको ज़्यादा ढीला पहनना है। अब दोस्तों कमर का निशान लगाएंगे तो हम शोल्डर से निशान लगाएंगे सत्रह इंच पे। ये हमारी कमर का निशान है।
अब दोस्तों कमर का हम किस तरीके से निशान लगाते हैं, कमर है हमारी तीस इंच, तो तीस इंच को एक बटे चार भाग में डिवाइड करेंगे तो हमारा हुआ साढ़े सात इंच। प्लस हम इसमें पौने दो इंच की लूजिंग दे के निशान लगा लेंगे। तो इस तरीके से हमारा ये सवा नौ इंच आ जाएगा। दोस्तों हिप का निशान लगाएंगे तो हिप है हमारी छत्तीस इंच, छत्तीस को हम एक बटे चार भाग में डिवाइड करेंगे तो हमारा हुआ नौ इंच। प्लस हम इसमें भी पौने दो इंच का लूजिंग देंगे। अब दोस्तों जैसे हमने इसकी मार्किंग कर ली है, अब दोस्तों इसकी हम शेप किस तरीके से देंगे तो वो चीज़ आपको अच्छी तरीके से देखना है। ये जो ladies coat है इसकी शेप अलग तरीके से दी जाती है, तो इस तरीके से हम शेफर को रखेंगे और यहाँ पर हम शेप दे देंगे। अब दोस्तों जो नीचे की जो शेप है उसको हम इस तरीके से शेफर को रखते हैं और इस तरीके से शेप देते हैं। जो नीचे जो है लेडीज़ की हिप ज़्यादा होती है तो इसमें हम इस तरीके से राउंड देते हैं जिससे हमारा coat फंसे ना। तो इस तरीके से हमने शेप दे दी है। आर्मोल में भी हम शेप दे देंगे। तो दोस्तों इस तरीके से हमारे फ्रंट पल्ले की मार्किंग हो गई है। अब दोस्तों हम इसकी cutting कर लेते हैं। तो दोस्तों आप लोगों से एक छोटी सी गुजारिश है कि आप लोगों ने अभी तक हमारे channel LT tailors को subscribe नहीं किया है तो हमारे channel LT tailors को ज़रूर subscribe कर लें और पास में लगी हुई बेल आइकन यानी घंटी के बटन को ज़रूर ऑन कर दें, जिससे जब भी हम कोई नया वीडियो अपलोड करेंगे उसका नोटिफिकेशन आपको तुरंत और सबसे पहले मिल जाएगा। और इसके नेक्स्ट वीडियो में हम आपको इसकी stitching करना बताएंगे। तो दोस्तों आप लोग वीडियो को बिल्कुल भी मिस ना करें। तो दोस्तों इस तरीके से हमने इसकी cutting कर ली है। यहाँ पर हम चटका लगा लेते हैं। एक चटका हम यहाँ पर भी लगा लेंगे जहाँ से हमारा जो है बटन फोल्ड होगा। अब दोस्तों हम बैक की cutting करेंगे। तो बैक की cutting करने के लिए ये जो हमारा बचा हुआ कपड़ा है इसको हम इस तरीके से बिछा लेंगे। बिछाने के बाद दोस्तों अब दोस्तों एक हम निशान लगाएंगे, क्योंकि दोस्तों हम इसमें बैक में चाक खोलेंगे तो इस तरीके से हम एक सवा एक इंच का निशान लगा लेंगे। तो सवा एक इंच का हमने निशान लगा लिया है। निशान लगाने के बाद दोस्तों अब जो हमने फ्रंट पल्ले की cutting की है उस पल्ले को हम इसके ऊपर बिछाएंगे।
अब दोस्तों ये जो हमारा मार्क है, जो बैक में जो हमने मार्क लगाया है, उस मार्क से हम फ्रंट के पल्ले को आधा इंच बाहर निकाल लेंगे। अब दोस्तों हम लोग ऊपर से मार्क लगाएंगे शोल्डर का। दोस्तों बैक इसकी जो है सलग कटती है, तो इस तरीके से हम ढाई इंच पे निशान लगा लेंगे और इसको सीधा कर लेंगे। ये दोस्तों हम आपको बिल्कुल आसान तरीका बता रहे हैं apron काटने का। तो दोस्तों इस तरीके से हम इस वाले निशान से हले का निशान लगाएंगे। तो यहाँ से निशान लगाएंगे सवा दो इंच का और इसका गड्ढा हम देंगे पौने दो इंच या दो इंच, गड्ढा हम रखेंगे दो इंच। तो दोस्तों इस तरीके से हम शेप दे देंगे। अब दोस्तों हम शोल्डर का निशान लगाएंगे। तो शोल्डर है हमारा साढ़े सोलह इंच, तो साढ़े सोलह इंच को हम एक बटे दो भाग में डिवाइड करेंगे तो हमारा हुआ सवा आठ इंच, प्लस हम इसमें आधा इंच का मार्जिन और ऐड करेंगे जो हमारा जब हम आर आस्तीन चढ़ाएंगे उसमें जाएगा। निशान लगाने के बाद दोस्तों इस तरीके से हम शेप दे देंगे बैक में। बैक में हमें थोड़ा सा शेप ज़्यादा देनी होती है। अब दोस्तों इसकी हम cutting कर लेते हैं। तो दोस्तों इस तरीके से हमने बैक की cutting कर ली है। अब दोस्तों बैक में हम चाक किस तरीके से खोलते हैं। अब दोस्तों जो हमने नीचे मार्जिन लिया था बॉटम में दो इंच का, तो पहले हम दो इंच का निशान लगाएंगे। दो इंच का हमने निशान लगा लिया है। अब निशान लगाने के बाद हम एक निशान लगाएंगे सात इंच का। यदि दोस्तों आपको उसका चाक छः इंच रखना है तो आप छः इंच भी रख सकते हैं, लेकिन हमें इसमें सात इंच रखना है तो इसलिए हमने सात इंच पे निशान लगाया है। तो दोस्तों इस तरीके से हमारे बैक और फ्रंट की cutting हो गई है। अब हम आपको आस्तीन की cutting किस तरीके से करते हैं तो फुल आस्तीन की cutting करना बताएंगे हम आपको। इसमें हम आपको ये भी बता देंगे कि हाफ आस्तीन की cutting हम किस तरीके से करेंगे। तो फुल आस्तीन के लिए हम कपड़े को इस तरीके से क्रॉस बिछा लेंगे और जैसे आपको हाफ आस्तीन cutting करना है तो कपड़े को आप इस तरीके से फोल्ड करेंगे सीधा। तो हम इसमें फुल आस्तीन cutting करेंगे, तो इसलिए हमने कपड़े को क्रॉस बिछा लिया है। अच्छी तरीके से कपड़े को बिछा लेना है। अब एक मार्क हम ऊपर से लगा लेंगे, जो कपड़े को हम बिल्कुल सीधा करेंगे। दोस्तों इस तरीके से हमने मार्क लगा लिया है। अब दोस्तों जो आस्तीन की लंबाई है वो 22 इंच लंबी है, प्लस हम इसमें आधा इंच का मार्जिन देंगे जो हमारा दबाव में जाएगा ऊपर। तो इस तरीके से हम साढ़े बाईस इंच पे निशान लगाएंगे। इसको हम सीधा कर लेंगे। अब दोस्तों इसमें हम जो बॉटम फोल्ड करेंगे तो उसके लिए हम डेढ़ इंच का मार्जिन रखेंगे। इस तरीके से हमने निशान लगा लिया है। अब दोस्तों जो मोहरी है इसकी, जितनी मोहरी है उतना हम निशान लगा देंगे। जैसे इसकी मोहरी है 9 इंच, तो 9 इंच का हम आधा करके निशान लगाएंगे साढ़े चार इंच पे, और प्लस हम इसमें 1 इंच और ऐड कर लेंगे जो हमारा मार्जिन रहेगा। अब दोस्तों ऊपर हम निशान किस तरीके से लगाते हैं, हमने दोस्तों आर्मोल काटा था 8 इंच, तो हम इसमें आधा इंच बढ़ा कर रखेंगे तो साढ़े आठ इंच पे निशान लगाएंगे। अब दोस्तों बाजू को हम डाउन करते हैं साढ़े तीन इंच, साढ़े तीन इंच डाउन कर कर हम निशान लगा लेंगे 9 इंच पर। इस तरीके से हमने क्रॉस में लगाया है 9 इंच पर। इसको हम सीधा कर लेंगे। सीधा करने के बाद दोस्तों हम सेफर की मदद से इसमें शेप दे देंगे। तो इस तरीके से हमने साइड में शेप दे दी है। ऊपर हम इसमें राउंड देंगे। अब दोस्तों मार्किंग हो गई है हमारी बाजू की। अब दोस्तों इसकी हम cutting कर लेते हैं।
तो दोस्तों हमने बाजू की cutting कर ली है। अब दोस्तों ये जो हमने मार्क लगाया हुआ था, जो हम बॉटम फोल्ड करेंगे, वहाँ पर हम चटका लगा लेंगे। अब दोस्तों हम फ्रंट वाले हिस्से में गड्ढा देते हैं, तो इस तरीके से हम पल्ले को खोल कर बिछाएंगे और सामने वाले हिस्से में हम गड्ढा दे देंगे। इसमें हम चटका लगा लेते हैं जिससे हमें याद रहे कि हमारा फ्रंट वाला हिस्सा कौन सा है। तो दोस्तों इस तरीके से हमारे बाजू की भी cutting हो गई है। तो दोस्तों बाजू की मोरी को हम लिख लेंगे इसमें। तो दोस्तों इस तरीके से हम apron coat की cutting हो गई है। अब दोस्तों हम आपको इसकी पेस्टिंग किस तरीके से करते हैं वो बताएंगे। तो दोस्तों हम इसकी पेस्टिंग फ्रंट पल्ले में करेंगे। अब फ्रंट पल्ले को हम बिछाएंगे। बिछाने के बाद दोस्तों जहां पर हमारा ये चटका लगा हुआ है नीचे, इस तरीके से प्रेस से अच्छी तरीके से इसको सीधा कर लेंगे कपड़े को। इसको हम इस तरीके से फोल्ड करेंगे, दोनों तरफ इसी तरीके से फैशन पट्टी को तोड़ लेंगे। दोस्तों दोनों तरफ हमने इस तरीके से तोड़ लिया है। अब दोस्तों इसमें हम coat कॉलर बनाएंगे। तो coat कॉलर के लिए हम इस तरीके से इसे फोल्ड कर लेंगे। इसी तरीके से आपको दूसरे पल्ले में भी फोल्ड करके इस तरीके से प्रेस लगा लेना है। तो दोस्तों इस तरीके से हम बॉटम को भी तोड़ लेंगे, जिससे हमें ये पता रहेगा कि हमारा बॉटम कितना फोल्ड होना है। तो दोनों पल्लों को हम इसी तरीके से तोड़ेंगे। तो दोस्तों इस तरीके से हमारे coat की cutting और पेस्टिंग हो गई है। अब दोस्तों इसकी पेस्टिंग हम कॉलर की बाद में करेंगे, जब हम कॉलर नाप कर देखेंगे कितना कॉलर हमारा आ रहा है, तो इसकी कॉलर की पेस्टिंग हम बाद में कर लेंगे। दोस्तों आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं आपसे एक और नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए दीजिए इजाज़त।